प्यारे दोस्तों आज हम आपको दिखाने के लिए लाए हैं छे पेरो वाली गाय, सिक्स लेग वाली गाय इस गाय को आप ध्यान से देखिए आपको इसके छे पेर दिखाई दे रहे होंगे आप सभी ने और हमने अधिक तर चार पेरो वाली गाय ही देखी है और अमोमन एसी गाय ही पाये जाती है लेकिन विशेश कर कभी कभी कोई बेलगाडी वाले, कुछ रथ वाले गाडी वाले इसी गाय को लेकर आते हैं जिसके चार पेर, छे पेर, पांच पेर अलग-अलग जगे से निकले होते हैं तहीं पीठ पर निकले होते हैं, तहीं पीछे की साइड निकले होते हैं तहीं पेर के पास में निकले होते हैं, तहीं बीच में निकले होते हैं शरीर के अलग अलग अंगों से इसे पेर निकले होते हैं या किसी गाई के सिंग जादा होते हैं इसे अलग अलग आकार की गाई पाई जाती है और इन गाईं को लेकर आते हैं गली गली घुमाते हैं शहरों में घुमाते हैं और इनको इसा बताते हैं कि एक चमातकारी गाई ह इनकी पूजा करने से आपकी मनोकामनाय पूर्ण होती है इसा दिखाया जाता है तो साथियों हम आपसे जाना चाहते हैं कि क्या एसी गाय की पूजा करने से क्या मनोकामनाय पूर्ण होती है और गायों को एसी गायों को बांध कर रखना या पाल कर रखना और एक बिजनेस प इसा result देखा हो तो भी बताईए या फिर एसी गाय जिनके ऐसे पेर निकले होते हैं एक्ष्ट्रा अंग निकले होते हैं तो ये क्या कारण है जिसको भी जैन करी है वो बताईए और आपको ये वीडियो के से लगा क्या पहले आपने एसी गाय देखी है जिनके अलग-अलग देखा जाए तो अच्छा भी है कि गाय का संरक्षन हो रहा है गाय को पाला जा रहा है इस एक्ष्ट्रा पेर के करण वरना सड़क पर गो माता एसे ही घुम रही है कोई उनकी परवा नहीं कर रहा है हर कोई उनको लठ मार रहा है कोई उनको पर गाड़ी चड़ा करने कर र लेकिन आपके राय आउसे दीजिए क्या इस प्रकार से इसी गाय को बांध कर रखना अच्छी बात है जो भी आपको लगता है और आपने पहली बार इसी गाय देखी हो यहां पर वीडियो में तो कमेंट करके आउसे बताईए कि हमने पहली बार देखी है और आपने और कहीं पहली बार देखी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं इसको देखकर आपको किसा लगा भारत की सुन्दरता देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद्ट